ओम शांति शिवानी बहन।
ओम शांति शहनाज, आप कैसे हैं आज?
मैं बहुत अच्छी हूँ, आप कैसे हो?
जी हाँ दोस्तों, एक और सरप्राइज़ जो है शहनाज ने अपने फैंस को, अपने व्यूअर्स को दे डाला है। अभी थोड़ी देर पहले ही live आई थी शहनाज कौर गिल, ना सिर्फ अकेले बल्कि BK Shivani जी भी आई थी साथ में, जिन्होंने motivational तरीके से शहनाज को इतना स्ट्रांग बनाया। माता Reeta Shukla भी वहाँ मौजूद थी, लेकिन वो दिखाई नहीं दे रही थी। दोस्तों आपको बता दें, शहनाज कौर गिल को BK Shivani जी ने बहुत ही अच्छे तरीके से फिर से एक बार समझाया और बताया कि मन पर किस तरह से काबू किया जा सकता है।
शहनाज।
जी हाँ, मन हमारा चंचल होता है, बच्चे की तरह होता है और उसे काबू कर पाना काफ़ी मुश्किल होता है। और शहनाज के साथ भी कुछ ऐसा ही था। शहनाज भी सिद्धार्थ के जाने के बाद डिप्रेशन में चली गई थी, उससे भी बुरी हालत हो गई थी, सबने देखा इस चीज़ को तो। और शहनाज ने अपने आप को फिर से एक बार खड़ा किया, संभाला और अब जो है इतनी स्ट्रांग हो गई हैं वो। और आज अपना वो जो एक्सपीरियंस है वो live आकर उन्होंने BK Shivani जी के साथ शेयर किया, जिससे कि और लोगों को भी ताकत मिल सके, जो भी अपने को खोते हैं और उनके साथ ऐसा हादसा होता है तो शहनाज की तरह वह अपने मन पर काबू पाकर जीत हासिल कर सकते हैं। जी हाँ, BK Shivani ने ह-, हमेशा की तरह शहनाज को अप्रिशिएट किया, शहनाज की तारीफ़ों के पुल बांधे। जब शहनाज फर्स्ट टाइम live आई, उन्होंने प्रणाम किया BK Shivani जी को और उसके बाद शहनाज काफ़ी हैप्पी लग रही थी। और आपको बता दूं दोस्तों, शहनाज इस दौरान, अ, जो है स्कूल यूनिफॉर्म में आई हुई थी और उन्होंने बोला भी BK Shivani जी से कि आप हमारे टीचर हैं, हम आपके स्टूडेंट हैं। तो BK Shivani जी ने बोला कि नहीं, हम सब एक फैमिली हैं, एक फैमिली की तरह यहाँ कोई टीचर नहीं, कोई स्टूडेंट नहीं। और इस तरह से BK Shivani जी ने, जो ब्रह्म कुमारी से हैं, उन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से मोटिवेट किया शहनाज को। एक बार फिर से शहनाज ने अपने बचपन के दिनों को भी याद किया और काफ़ी कुछ शहनाज ने live आकर BK Shivani जी के साथ अपनी बातें जो हैं शेयर की और फिर से शहनाज को जो है काफ़ी ज़्यादा मोटिवेट हुई शहनाज और अपने मन पर, अपने मन को जो है उन्होंने स्ट्रांग बनाया। और आपको बता दें, आज इतनी स्ट्रांग अगर सना हमें देखने को मिल रही है तो उसका जो क्रेडिट जाता है दोस्तों, वो माँ Reeta Shukla को जाता है। ऑफ कोर्स माता Reeta Shukla ब्रह्म कुमारी से जुड़ी हुई हैं, सिद्धार्थ ब्रह्म कुमारी से जुड़े हुए थे, अ, शुक्ला परिवार पूरा का पूरा जो है ब्रह्म कुमारी से जुड़ा हुआ है और इनका ब्रह्म कुमारी का जो आशीर्वाद है वो हमेशा शुक्ला परिवार पर बना रहता है। और आप सब तो अच्छे से जानते हैं कि Siddharth Shukla जी का जो अंतिम संस्कार था वो भी ब्रह्म कुमारी जी के रीति रिवाजों के अनुसार ही हुआ। और शहनाज और सिद्धार्थ की जो शादी होने वाली थी दिसंबर के महीने में, जो होटल वगैरह बुक कर रखी थी, वो भी ब्रह्म कुमारी के रीति रिवाजों के अनुसार ही होना था, जो कि सब कुछ फाइनल हो चुका था, लेकिन होने को कुछ और मंजूर था। और अब शहनाज ने इस होने को जो हुआ है उनके साथ हादसा, उसको एक्सेप्ट कर लिया है, अपने आप को स्ट्रांग बना लिया है। और आज जो शहनाज को हमने देखा वो तो कोई और ही शहनाज थी, लेकिन थी पंजाब की कैटरीना कैफ, खूबसूरत सी, क्यूट सी, चहकती हुई, हंसती हुई, खिलखिलाती हुई। वेल, आपको बता दें, सिद्धार्थ की मृत्यु के बाद पहली बार शहनाज कौर गिल live आई और वो भी BK Shivani जी के साथ। अट्ठावन मिनट की वीडियो शहनाज ने शेयर की है BK Shivani जी के साथ। आपको बता दें, मैंने फेसबुक पर वीडियो शेयर की है, आप देख सकते हैं, जिसके लिंक मैंने कमेंट बॉक्स में पिनअप कर दिया है, तो आप पूरी की पूरी live video जो है देख सकते हैं फेसबुक पर, और इंस्टाग्राम पर भी मैंने शेयर कर दी है, तो वहाँ भी आप देख सकते हैं। मैंने पिनअप कर दिया है लिंक, उस पर क्लिक करके आप सीधा का सीधा पूरा का पूरा वीडियो देख सकते हैं। दोस्तों आपको बता दें, तीन घंटे के अंदर शहनाज के इस वीडियो पर पौने चार लाख के करीब व्यू हैं और एक लाख से ऊपर लाइक्स हैं और कमेंट्स दस हज़ार के करीब हैं। वेल, आपको बता दें, बहुत लंबे वक्त से जो थे फैंस इंतज़ार कर रहे थे शहनाज के live आने का, और शहनाज ने अपना रियल एक्सपीरियंस जो है शेयर किए हैं। तो ज़रूर देखिए शहनाज का ये वीडियो और शहनाज को यूं ही सपोर्ट करते रहें, प्यार करते रहें। और दोस्तों, शहनाज के बारे में जो भी आप कुछ कहना चाहते हैं, आपके मन में कुछ हो तो ज़रूर कमेंट करके बताइएगा। और आज के live सेशन के बारे में अगर आपने देखी हैं तो ज़रूर अपने जो विचार हैं प्रकट कीजिएगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। Thank you for supporting us.